हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में Aadhaar Card में जो mobile number link होता है वो अपडेट कैसे करें या चेंज कैसे करें, आज के वीडियो में डिटेल में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। फ्रेंड्स, इससे पहले यदि आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को फ्री में सब्सक्राइब किया हुआ नहीं है तो चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं फ्रेंड्स, और वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि mobile से घर बैठे आप अपना mobile number अपडेट या चेंज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए सीखते हैं कैसे mobile number चेंज या अपडेट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको यदि Aadhaar Card को mobile number update, link या चेंज करना है तो आपको सबसे पहले इस वेबसाइट को ओपन करना होगा। वेबसाइट को कैसे ओपन करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वेबसाइट की लिंक दी है, उस लिंक पर क्लिक करके आप आपका mobile number चेंज, अपडेट या लिंक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जो भी mobile number link करना है, अपडेट करना है या चेंज करना है, उस mobile number को यहाँ पे एंटर करो। तो मैं यहाँ पे मेरा mobile number एंटर करता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे मेरा mobile number एंटर किया है। उसके बाद आपको कैप्चा एंटर करना होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे कैप्चा एंटर करता हूँ, G seven F N N. क्या कैप्चा दिया गया है, G seven F N N. तो मैं यहाँ पे कैप्चा एंटर करता हूँ। कैप्चा एंटर करने के बाद सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना होगा। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपके mobile number पर एक ओटीपी मिलेगा, वो आपको कॉपी करना है। तो मैंने यहाँ पे कॉपी किया है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपको ओटीपी एंटर करना होगा। यहाँ पे मैंने ये ओटीपी एंटर किया। फिर ओटीपी एंटर करने के बाद आपको सबमिट ओटीपी एंड प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। सबमिट ओटीपी एंड प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आप न्यू एनरोलमेंट भी कर सकते हैं और अपडेट आधार भी कर सकते हैं। तो यदि आपको आधार अपडेट करना है तो इस आधार अपडेट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपका पूरा नाम राइट करना होगा। उसके बाद आधार नंबर राइट करना होगा, आधार नंबर लिखना होगा, पूरा नाम लिखना होगा। उसके बाद आपको जो भी अपडेट करना है, नाम अपडेट करना है या mobile number अपडेट करना है तो उस पर आपको टिक करना होगा। यहाँ पे आपको टिक करना है। मुझे mobile number अपडेट करना है तो मैं यहाँ पे टिक लगाता हूँ। यहाँ पे नेम और आधार नंबर अपडेट करना है तो आपको ये पूरा यहाँ पे लिखना होगा। यहाँ पे सब टाइप करने के बाद आपको प्रोसीड पर यहाँ पे क्या करना है, क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपको जो भी इंफॉर्मेशन आगे फिलअप करनी है वो सब इंफॉर्मेशन आगे फिलअप करनी होगी। फिलअप करने के बाद आपका mobile number अपडेट हो जाएगा, लिंक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कीजिएगा। फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।